यहां पर जो बेस हम लोगों ने चूज किया है वो बेस है अष्टक वर्ग और जैमिनी ज्योतिष। ये दो थ्योरी जो है वो आज हमने उठाई है, उसको लेकर जो मेरा अपना अनुभव रहा है जेमस्टोन्स को लेकर, या मेरी अपनी जो रिकमेंडेशंस रही हैं जेमस्टोन को लेकर, उसके एक्सपीरियंस, उस अनुभव के आधार पर आप कौन सा जेमस्टोन आपके लिए सुटेबल है या आप किस तरीके से ये स्पेसिफिक कर सकते हो, स्पेसिफाई कर सकते हो, मुझे इस पर्टिकुलर कार्य के लिए ये जेमस्टोन डालना चाहिए। तो ये सब बात करने से पहले मैं सबसे पहले आप लोगों से ये जानना चाहूंगा कि आप लोग जब वीडियो देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप सब लोगों ने अष्टक वर्गा का वीडियो देखा होगा। कितने लोगों ने देखा है? हाथ उठाइए। अष्टक वर्गा का जो वीडियो था वो सभी लोगों ने देखा है? स, तो सब लोगों ने देखा है तो जाहिर सी बात है आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग भी होगी अष्टक वर्गा की कि अष्टक वर्गा क्या है बेसिकली। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स मैं चार्ट के माध्यम से लूंगा और आप में से किसी को भी जो है अनम्यूट करके वो अपना चार्ट जो है वो मुझे बताएगा और उसी के बेसिस पर यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे। तो जो सबसे पहला जो सूत्र है जेमस्टोन का वो उठकर आता है जैमिनी ज्योतिष के आधार पर। किसके आधार पर? जैमिनी ज्योतिष के आधार पर। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि जैमिनी ज्योतिष क्या है। अरे भाई अभी से अभी से आप लोग टाइपिंग मत कीजिए। अभी से देखिए सब लोग, मैंने बोला बर्थ डिटेल्स लूंगा, सब लोगों ने टाइप करना शुरू कर दिया। यहाँ पे टाइपिंग से कुछ नहीं होगा। मैं रेंडमली आप में से किसी को भी बोल दूंगा कि आप अनम्यूट कीजिए और आप अपना डेट ऑफ बर्थ मेरे को बताएंगे। किसी का भी नंबर आ सकता है, एज सच मैंने कोई प्लान नहीं किया है, मैं इसको बोलूंगा, कोई भी कोई भी व्यक्ति। तो बेसिकली क्या है कि जैमिनी ज्योतिष जो है वो कारकों पर आधारित एक विद्या है। किस पर आधारित? कारक पर आधारित। तो आपने देखा होगा कि ज्योतिष में हमारे कुछ नैसर्गिक कारक होते हैं जिनको हम नेचुरल सिग्निफिकेटर बोलते हैं। जैसे यदि मैं आपसे ये कहूं कि पिता का कारक कौन है या पिता का नैसर्गिक कारक कारक कौन है, आप डायरेक्टली बोलेंगे भाई सूर्य जो है वो पिता का नैसर्गिक कारक है। अगर मैं कहूंगा नैसर्गिक कर्म कारक कौन है, आप कहेंगे शनि जो है वो नैसर्गिक कर्म कारक है। तो ये क्या है? ये नेचुरल सिग्निफिकेटर हो गए ज्योतिष के। लेकिन कुछ सिग्निफिकेटर ऐसे होते हैं जो आपकी kundli के आधार पर बदलते रहते हैं, वो फिक्स्ड नहीं है, वो आपकी kundli के अकॉर्डिंग बदल जाएंगे। कैसे बदलेंगे? जब हम इन कारक की बात करते हैं तो हम सात कारक को लेते हैं, सेवन कारकास, और इन सात कारक में हम दो प्लैनेट्स को एक्सक्लूड कर देते हैं। दो प्लैनेट्स को यहां बिल्कुल भी नहीं लिया जाता। किसको? राहु और केतु, उनको हम एक्सक्लूड कर देते हैं।
तो जाहिर सी बात है जेमस्टोन की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो ये पता चल जाना चाहिए जल्दी से कि ऐसा कौन सा जेमस्टोन है जो वेल्थ को बढ़िया करते हैं। बाकी सब तो देख लेंगे, हेल्थ देखी जाएगी, रिलेशनशिप देखा जाएगा, एक ये पार्ट थोड़ा सा स्ट्रेंथन हो जाए ना तो बाकी सब चीजें तो मैनेज हो सकती हैं। ठीक है, शुक्र का समय है, राहु का समय है, तो उसी के बारे में बात की जाए, राइट। तो बेसिकली ये जितने भी आपके कारक होते हैं, ये आपके सात कारक होते हैं, इनको डिग्री के आधार पर डिवाइड कर दिया जाता है। एक प्लैनेट, एक प्लैनेट किसी भी डिग्री के अंदर कितना रह सकता है? कौन मेरे से बात करेगा अभी? कौन है जो कम्युनिकेट करेगा अभी? कौन है? कोई भी रैंडमली, ठीक है। आ, हम मौका देते हैं आज, किसको मौका दें भाई? उसको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा जिसने अपना ये जो फेस मास्क है इसको नहीं हटाया है, ठीक है जी। हाँ जी अंजू जी आप बताइए।
नमस्कार सर।
जी नमस्कार। तो अंजू जी
सर थर्टी डिग्री तक रहता है प्लेनेट।
थर्टी डिग्री तक रहता है किसी एक पर्टिकुलर राशि में। तो आपकी kundli आपके सामने है अभी, आप सब लोगों के होरोस्कोप्स आप लोगों के सामने है, रखे हैं इस समय। बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र मिलेंगे भाई, तो अगर होरोस्कोप आप लोगों के सामने अपने अपने, तो उसको भी अपने साथ में रखिएगा, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पता लगेगा आपको अभी,
ये सर है।
ठीक है। तो आपकी kundli में हाईएस्ट डिग्री प्लैनेट कौन सा है? हाईएस्ट डिग्री पे
और वीनस है सर।
वीनस हाईएस्ट डिग्री पे है। आप सब लोगों की kundli अपने अपने पास में है।
हाँ जी।
आप लोगों की kundli में जो आपका अपना सबसे हाईएस्ट डिग्री का प्लैनेट है, दैट इज योर आत्मकारका, दैट प्लैनेट इज योर आत्मकारक। आत्मकारक का मतलब आप समझ गए होंगे, आत्मा मींस व्हाट? आत्मा मींस सेल्फ, कारक मींस सिग्निफिकेटर। तो आत्मकारक कौन हो गया? सेल्फ सिग्निफिकेटर, यानी कि किसका, किस घर को जो है वो लेकर चल रहा है, वो फर्स्ट हाउस को लेकर चल रहा है। तो जैमिनी ज्योतिष के आधार पर आपके फर्स्ट हाउस का सिग्निफिकेटर प्लैनेट जो है वो आपकी kundli में कौन है? आत्मकारक, जो आपकी हाईएस्ट डिग्री प्लैनेट है। अब हम आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट प्लैनेट पे, क्योंकि अभी मैंने क्या कहा था, हम किस पे फोकस करेंगे? हम फोकस करेंगे करियर पर और वेल्थ पर। Now coming to the second planet, आपका जो फर्स्ट प्लैनेट है जो हाईएस्ट डिग्री का है, उस हाईएस्ट डिग्री से जस्ट नीचे कौन सा प्लैनेट है? सेकंड, सेकंड हाईएस्ट
सैटर्न है। सैटर्न।
सैटर्न है। तो यहां पर आप जितने भी लोग जिनकी kundli में जो सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लैनेट है, वो प्लैनेट कौन है? दैट प्लैनेट इज योर अमात्य कारका, द कारका ऑफ योर प्रोफेशन।
The कारका ऑफ योर प्रोफेशन. और अगर इसकी सिग्निफिकेटर की बात की जाए, ये कौन कौन से हाउसेस को सिग्निफाई करता है? ये सिग्निफाई करता है सेकंड हाउस को, ये सिग्निफाई करता है टेंथ हाउस को, ये सिग्निफाई करता है इलेवेंथ हाउस को। इकलौता प्लैनेट कितने हाउसेस को सिग्निफाई कर रहा है? Second, ten and eleven. आपका वेल्थ इसके पास है, आपका प्रोफेशन इसके पास है, आपकी लाइफ में जो आपको गेन्स होने वाले हैं वो इसके पास है। क्या समझ में आया अपने को? ये समझ में आया कि ये पर्टिकुलर प्लैनेट जो है ये आपके करियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ये मेरी थ्योरी नहीं है, मेरी थ्योरी या मेरी ऑब्जर्वेशन अभी आएगी, लेकिन उससे पहले मैं क्या बोल रहा हूं, ये प्लैनेट वो प्लैनेट है जिसको आप अपने प्रोफेशन को लेकर स्ट्रेंथन कर सकते हो। स्ट्रेंथन करने का मतलब क्या है? आपका लग्न बोलिए, लग्न क्या है अंजू जी?
टॉरस लगना है सर।
टॉरस लग्न है। तो नॉर्मली व्यक्ति को क्या बोला जाता है? आप सब लोगों ने जेमस्टोन की एक थ्योरी पर काम किया होगा या जब इसे जानना शुरू किया होगा तो आप लोगों ने सुना होगा कि हमेशा जो जेमस्टोन है वो कैसे पहनाए जाते हैं। भाई फर्स्ट हाउस का लॉर्ड है, जेमस्टोन पहना दो। फिफ्थ हाउस का लॉर्ड है, जेमस्टोन पहना दो। नाइन्थ हाउस का लॉर्ड है, जेमस्टोन पहना दो। यहां हमारी थ्योरी थोड़ा सा अलग है। हम लोग बोलते हैं कि हाउसेस को ना कंसिडर करके यहां पर यदि कारक को कंसिडर कर लिया जाए और उसको स्ट्रेंथन कर लिया जाए तो बहुत अच्छा है। इसका अर्थ क्या है कि ये जो आपकी सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लेनेट है ना, ये आपकी kundli में स्ट्रेंथन होना बहुत जरूरी है। किसको अपलिफ्ट करने के लिए? आपके प्रोफेशन को अपलिफ्ट करने के लिए। ये एक थ्योरी है, ये एक थ्योरी है जो ये कहती है कि यदि आपने अपने प्रोफेशन को अपलिफ्ट करना है, मैं फिर रिपीट करता हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसको, कोई भी व्यक्ति इसको पहन ले, बिकॉज उसको पहले ये जानना है कि उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। याद रखिएगा, मैं फिर ये वर्ड बोल रहा हूं क्योंकि कभी भी मैं कोई भी चीज या किसी भी सिलेक्शन की बात करता हूं तो मेरा पहले एक ही बात होती है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। अब व्यक्ति कहेगा जी मेरी रिक्वायरमेंट जो है वो मेरा प्रोफेशन है, मुझे अपने प्रोफेशन को स्ट्रेंथन करना है, तो हम क्या कहेंगे, आप अपने अमात्य कारक का जेमस्टोन डाल सकते हो अपने प्रोफेशन को स्ट्रेंथन करने के। अब मुझे पता है नेक्स्ट थॉट सब लोगों के मन में एक साथ में क्या आया हो, सर हमारा ये प्लेनेट अगर छह आठ बारह दे रहा हो तो क्या हो, यही आएगा। अब इसको लेकर मैं बहुत अच्छी बात बताता हूं। देखिए, आप लोगों ने मेरे वीडियो देखे हैं तो ये बात तो आप, आप सब लोग समझ गए होंगे कि कोई भी हाउस खराब नहीं है, कोई भी हाउस अच्छा नहीं। या अभी भी मन में थॉट चल रहा है नहीं आठवां घर अच्छा है या आठवां घर खराब है या बारहवां घर बुरा है या बारहवां घर बहुत अच्छा है। जाहिर सी बात है हर घर के कुछ अपने पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव एट्रीब्यूट्स हैं, हैं कि नहीं हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये जो मेरा प्लेनेट है ये मेरी थ्योरी के अकॉर्डिंग कह रहा है कि आप इसका जेमस्टोन पहन लो, और केपी एस्ट्रोलॉजी कह रही है कि इस पूरे प्लेनेट की स्ट्रिंग में छह भी है, आठ भी है और बारह भी है। अब जरा इसको सोच के देखिएगा, ये आपको सीधी डायरेक्ट इंडिकेशन ये है कि आपके प्रोफेशन की जो अपलिफ्टमेंट होगी, उस अपलिफ्टमेंट का जो रास्ता निकल कर आएगा वो सिक्स्थ हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस से ही निकल कर आएगा, और कोई तरीका नहीं है कि वो अपलिफ्ट हो पाए। समझ में आ रही है बात? मैंने अभी एक अष्टक वर्ग की एक वीडियो बनाई थी, तो उसमें आप सब लोगों को एक पॉइंट दिया था और मेरे ख्याल से सब लोगों ने उस पॉइंट पर काम किया होगा। मुझे बताइए कितने लोगों ने उस पॉइंट पर काम किया, हाथ उठाइए। फिर से किसी से आ, बात करनी है। कितने लोगों ने वो अष्टक वर्गा वाली वीडियो को अप्लाई किया अपने अपने चार्ट्स में या अपने रिलेटिव्स के चार्ट में या कुछ भी? वहां पर मैंने कुछ हाउसेस को लेकर कहा था कि अगर कोई इस हाउस का काम करे और उसके इलेवेंथ हाउस को बहुत स्ट्रेंथ मिल जाए और टेंथ हाउस में कम हो, तो वो उस हाउस के काम को करने से कम मेहनत में ज्यादा लाभ लेगा। याद है कि नहीं? याद है, ठीक है। तो कौन बताएगा मेरे को यहां पर? ओके, यहां से आ रहा है अनम्यूट का, ये अनम्यूट कीजिए प्रशांत जी, अनम्यूट कीजिए। मैंने अनम्यूट मैंने क्लिक किया है, आप अनम्यूट कर दीजिए।
हेलो जी, मैंने आपके सजेशन के बाद से और वो वीडियो देखने के बाद से अपने फिफ्थ हाउस की इन्वॉल्वमेंट अपने डेली रूटीन में और काम में बढ़ा दी, तो मुझे वहां से अच्छे बेनिफिट्स मिलने शुरू हो।
अच्छे बेनिफिट्स मिलने शुरू हुए। वो बेनिफिट्स इसलिए नहीं मिले क्योंकि आपने फिफ्थ हाउस का वो बढ़ा दिया, वो बेनिफिट इसलिए मिले क्योंकि फिफ्थ हाउस को जब हमने कंसिडर किया तो उसके इलेवेंथ हाउस में क्या है, वो इलेवेंथ हाउस में काफी अच्छे पॉइंट्स हैं, ठीक है।
जी।
तो इसका मतलब क्या है कि ये व्यक्ति जब फिफ्थ हाउस का काम करेगा तो फिफ्थ हाउस का काम करने से इसको कम मेहनत में ज्यादा लाभ होगा। समझ गए? इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम एक प्रकार से अलाइनमेंट बोलते हैं। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि चाहे कोई लेबर के रूप में काम कर रहा है, चाहे कुछ कोई किसी कंपनी के सीईओ के रूप में काम कर रहा है, हर व्यक्ति की लाइफ में कोई ना कोई एक पर्टिकुलर हाउस ऐसा है जिसका काम वो यदि करता है तो उस काम को करने से उसको कम मेहनत में ज्यादा लाभ होता है। मेरे ख्याल से काफी सारे लोगों ने उसको टेस्ट कर लिया होगा अपनी अपनी kundli पे, बाकी लोगों पर भी किया होगा, और वो बहुत अच्छा काम करता है। तो जाहिर सी बात है जब हमारा एक तुक्का काम कर गया तो दूसरा भी करेगा, राइट? वही मैं आपको बता रहा हूं। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि जो आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लेनेट है, जिसको आप अपनी kundli में अमात्य कारक कहते हैं, आप यदि प्रोफेशनल ट्रबल में हैं और कोई और प्रोफेशनल ट्रबल में है, मैं आपको गारंटी देता हूं आप उसको डालिए और उसका रिजल्ट एक महीने के अंदर देख लीजिए आपको क्या मिलता है। समझ में आ गया मैं क्या बोल रहा हूं? मैंने किस प्लेनेट को लेकर बात की है? मैंने अमात्य कारक को लेकर बात की। क्लियर? अब मैं एक अब मैं एक और प्लेनेट पर आता हूं, एक और प्लेनेट है, ठीक है। मेरे को थर्ड हाईएस्ट डिग्री का प्लेनेट कौन बताएगा अपना? मैं सोच रहा हूं कुछ नए लोगों को जो अपने से नहीं जुड़े हैं उनको चांस दिया जाए जिनसे कभी बात नहीं हुई है, ठीक है। एक सेकंड, हाँ जी, अदिति गुप्ता जी, आप बताइए अनम्यूट करके।
नमस्कार सर।
जी नमस्कार।
जुपिटर है, जुपिटर है मेरा थर्ड हाईएस्ट।
आपकी kundli में third highest planet Aditi ji Jupiter है।
हाँ जी।
हमने हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट को क्या नाम दिया? अभी नाम दिया था कुछ, आत्मा का, आत्मा, आत्मा कारक।
आम आत्मा, अनात्मा, अनात्मा, अन, आत्मा, आत्मा, आत्मा। हाँ,
सेकंड हाईएस्ट डिग्री को क्या दिया?
अमात्य।
अमात्य कारक।
हाँ जी, हाँ जी।
थर्ड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट को हम क्या देंगे? भ्रातृ कारक।
भ्रात, अच्छा।
भ्रातृ, भ्रातृ मींस ब्रदर, भाई।
भ्रातृ, भाई, ब्रदर, ये भ्रातृकारक।
तो हमें इसके नाम से ही पता चल गया कि ये कौन से घर का कारक है, ये थर्ड हाउस का कारक, ठीक है, ये सिबलिंग्स के बारे में बता।
अ, ये है थर्ड हाउस का है। हाँ जी। हाँ। हाँ जी, हाँ जी।
तो अदिति जी, जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति का प्रोफेशन ही प्रॉब्लम में हो। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं लाइफ में जो एफर्ट्स नहीं कर रहे होते,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
उनकी लाइफ में सब कुछ इजी है, मनी उनके पास है, उनके पास करियर अपॉर्चुनिटीज भी है, सब कुछ है, लेकिन still they are not putting the right efforts in right direction. This planet will help you in putting right efforts in right direction.
yes.
मतलब अगर अदिति जी मुझसे सवाल करती हैं कि अगर मैं ये प्लैनेट का जेमस्टोन डालूं
हाँ जी।
तो मुझे क्या चीज मेरी लाइफ में हो सकती है, तो मैं बोलूंगा आपकी लाइफ में एक्टिवनेस आ जाएगी। बिकॉज थर्ड हाउस किस चीज का है? थर्ड हाउस एफर्ट्स का है। आदमी एफर्ट करना शुरू कर देगा। दैट इज व्हाट भ्रातृकारक प्लैनेट कैन डू।
ओके सर, अगर हम सॉरी
हाँ हाँ, बोलिए बोलिए प्लीज।
सर, अगर हम ऑलरेडी एक्टिव ही हैं, मतलब मुझे लगता है कि I am, but then how to find out कि मैं सही डायरेक्शन में हूँ कि नहीं।
नहीं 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 नहीं, दैट इज नॉट कि वो सही डायरेक्शन में, वो वो एक अलग एक मैटर चला गया।
हाँ जी।
यहां पर क्वेश्चन सिर्फ एफर्ट्स का है कि आदमी एफर्ट्स कर रहा है या नहीं कर रहा, बिकॉज बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे लाइफ में कि उनको प्रोकास्टिनेशन रहता है, रहता है कि नहीं? अरे कर लेंगे यार, क्या जा रहा है, अभी तो समय है, अभी तो कल है, अभी तो परसों है, अभी तो ये है, है ना, इतने सारे लोग।
जी हाँ जी, हाँ जी।
उन लोगों की हेल्प जो है वो ये प्लेनेट करेगा जिसको हम भ्रातृकारक बोलते हैं।
ओके ओके ओके, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
ठीक है, ठीक है, ये ये हो गए आपके तीन प्लैनेट्स हो गए, आत्मा हो गया, अमात्य हो गया, भ्रातृ हो गया, एंड नेक्स्ट प्लैनेट इज, जो चौथा प्लैनेट है, वो चौथा प्लैनेट क्या है?
जी थैंक यू। हाँ जी।
आप लोग बोलेंगे पितृकारक चौथा है। चौथा प्लैनेट पितृकारक नहीं है, चौथा घर पितृ का नहीं होता, चौथा घर मातृ का होता है।
हाँ, तो हाँ जी।
तो दैट इज मातृकारक।
मातृकारक, ओके।
मातृकारक मींस आपका फोर्थ हाईएस्ट डिग्री वाला प्लैनेट, दैट इज योर मातृकारक। और ये सिग्निफिकेटर कौन से घर का बना? ये सिग्निफिकेटर बना फोर्थ हाउस।
फोर्थ हाउस का, हाँ जी।
मुझे मन की शांति नहीं मिल रही है, मैं इमोशनली इंबैलेंस्ड फील करता हूं, मेरी मदर को प्रॉब्लम आ रही है, मेरे को प्रॉपर्टी रिलेटेड बहुत इश्यूज रहते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
आप लोग व्यक्ति की प्रॉब्लम से ये आइडेंटिफाई कर लेंगे या नहीं कि ये व्यक्ति इस घर का सताया हुआ है, यस या नो? अगर कोई व्यक्ति बोलता है कि मेरे को इस घर में प्रॉब्लम या मतलब इस पर्टिकुलर चीज की प्रॉब्लम है, तो you can easily identify like which house is actually creating problem, right?
यस। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो अगर किसी व्यक्ति को चतुर्थ भाव की प्रॉब्लम सता रही है तो दिस इज द प्लैनेट।
जो आपको एक्टिवेट करना है। क्लियर हो गया?
हाँ जी।
मतलब मातृ कारक जो है, अब ये तो हो गया मातृ कारक। अब इसके बाद में, इसके बाद में अपना फिफ्थ हाईएस्ट डिग्री प्लैनेट कौन बताएगा? फिफ्थ हाईएस्ट डिग्री, हाँ जी गौरव अग्रवाल जी आप बोलिए अपना fifth highest degree planet.
Sir चंद्रमा
चंद्रमा। चंद्रमा आपका फिफ्थ हाईएस्ट डिग्री प्लैनेट है, फर्स्ट हाउस में बैठा हो, वो कहीं भी बैठा है, किसी भी आधार पर बैठा हुआ है, किसी भी प्लैनेट के साथ में बैठा हुआ।
फर्स्ट हाउस में बैठा हुआ है।
हो सकता है गौरव जी कल को मेरे पास आए और बोले कि भाई मेरे को बच्चों से कुछ प्रॉब्लम आ रही, या चाइल्ड रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा है, या मुझे एजुकेशन से रिलेटेड कुछ समस्याएं आ रही हैं, तो कौन सा प्लेनेट है जो इनकी हेल्प करेगा?
बिल्कुल सर,
पुत्र कारक वो प्लेनेट है जो इनकी हेल्प करेगा। जिन फीमेल्स को चाइल्ड कंसीव करने में प्रॉब्लम है, जिन फीमेल्स के बच्चे अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे, बच्चों को प्रॉब्लम है, यदि वो अपने पुत्र कारक प्लैनेट को स्ट्रेंथन करते हैं तो भले ही वो अपने बच्चे की कोई रेमेडी करे ना करे, लेकिन उसका अफेक्ट जो है वो डायरेक्टली उनके बच्चे को जाएगा। समझ में आ रही है बात?
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
क्यों? बिकॉज मैं हमेशा क्या बोलता हूं, डेस्टिनीज आर इंटरलिंक्ड।
इंटर
जो आपका जो भाग्य है वो इंटरलिंक्ड है, और वहां वहां वो इंटरलिंक्ड है जहां जहां जो है आपकी ब्लड लाइन गई है।
बिल्कुल सर।
क्योंकि हो सकता है कल को आके हमसे कोई ये भी प्रश्न करने लगे, यार मेरा तो पड़ोसी बड़ा परेशान है, ठीक है भ्रातृ कारक का रत्न पहन लो, पड़ोसी भी ठीक हो जाए।
अच्छा, ओके।
एक्चुअल में this is true, this is reality. अगर आप भाई, अगर आपके पड़ोस में हमेशा अफरा तफरी रहती है
हम्म हम्म ठीक है,
तो क्या हमारा थर्ड हाउस प्रॉब्लम में है या नहीं? यस या नो?
बिल्कुल सर,
अगर हम थर्ड हाउस पर अपने काम करें तो क्या उसका रिजल्ट उसको नहीं मिलेगा?
पॉसिबल है, पॉसिबल है,
जाहिर सी बात है, वो किसी और के पड़ोस में भी तो हो सकता था, वो मेरे ही पड़ोस में क्यों है? उस पर मैंने ही क्यों एक्शन लिया है? और यदि मैंने कोई एक्शन लिया तो रिएक्शन होगा या नहीं? ये तो फिजिक्स कहती है, कुछ नहीं कहता, कहता है ना?
बिल्कुल है, बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल
यही मेरा पॉइंट है।
सर।
मतलब हाँ जी, बोलिए बोलिए।
इसी जी सर, मैं इसी में ना एक दो तीन चीजें ऐड करना चाहूंगा अभी, आ, मतलब मतलब इससे हटके भी है और आपके बारे में भी है, मैं आपका टाइम वेस्ट कर रहा हूँ।
जी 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 जी।
एक चीज मैंने आपके बारे में देखी, मैं आपके काफी टाइम से वीडियोस देख रहा हूँ और मतलब जब से मैंने आपकी वीडियोस देखनी शुरू करी है, मुझे पता नहीं यूट्यूब पे सिर्फ आपके अलावा और कुछ समझ में नहीं आता, पता नहीं ऐसा क्यों है।
अच्छा, अरे ये आपका बड़ा है।
नहीं नहीं सर, ठीक है। और दूसरी बात क्या है कि मैंने कुछ देखा है कि आपके वीडियोस में, मतलब आप बहुत सारे वीडियोस पोस्ट करते हो और सब करते हो, मुझे एक चीज समझ में आती है कि आपको ज्ञान देना आता है, लेकिन शायद जो आप जो लोग वहां बैठे होते हैं या हम जैसे लोग, हमें ज्ञान लेना नहीं आ रहा है।
जी हम्म, मैं मैं समझ रहा हूँ जो आप बोलना चाह रहे हैं।
हाँ, मतलब आप एक्चुअल में मतलब वो चीज बोलते हो कि मतलब हाँ भाई टू दी पॉइंट बात, लेकिन हम लोग उसको ग्रैब ही नहीं कर पाते, हम उसको बार बार क्वेश्चन पे क्वेश्चन, मतलब मैंने आपकी वीडियो देखे ढाई ढाई घंटे आप बोल रहे हो लगातार, लोग इररिलेवेंट क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको बोलने नहीं दे रहे।
ठीक है, ठीक है। <laughs>
ढाई ढाई घंटे के बीच में आप ज्ञान दे रहे हो सिर्फ एक घंटे का, और वो इररिलेवेंट क्वेश्चन कर रहे हैं, सर मेरी शादी कब होगी, मेरा व्यापार क्या होगा। अरे तुम्हारा छोड़ो, वो तुम जनरल पूछ रहे हो, तुम सबका बता दोगे, अपना छोड़ो सबका बता दोगे।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल, मैं उसी आधार पर सारी बातें करता हूँ, बिल्कुल।
<laughs> बिल्कुल। और इसी में ना अभी मेरे को एक कोरोना हो गया था, मतलब हमारे फैमिली में कोरोना हो गया था, ये जो ओमिक्रॉन आया, तो इससे पहले क्या हुआ कि मैंने देखा गोचर में मेरा बुध जो है अंतरदशा में ट्वेल्थ हाउस दिखा रहा है।
ऐसे हाँ जी जी,
तो सिर्फ मैं सिर्फ मैं अपना एक दिन हॉस्पिटल चला गया, जाकर के मैंने पचास सौ रुपए का एक बर्गर वर्गर खाया, वहां पचास आधा घंटा बैठ करके वापसी आ गया।
अच्छा, ओके जी,
और मेरे घर वालों को लगभग सौ एक सौ दो बुखार आया, उनके गले वाले भी खराब हुए, गले इवन मेरा भी खराब हुआ, लेकिन मुझे दवाई खाने तक की जरूरत नहीं पड़ी।
बिल्कुल नहीं पड़ेगी ना।
हाँ, वो वही मैंने आपके वीडियो वाला वो अप्लाई कर दिया कि ट्वेल्थ हाउस दिखा रहा है भैया अंतरदशा, हो सकता है हॉस्पिटल भेज दे मुझे। मैंने कहा भाई पहले, और, मैं नॉन वैक्सीनेटेड हूँ
मैं आपको एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र बताता हूं, सब लोगों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने जो बात कही है उसको लेकर, अगर हम किसी को किसी के साथ में कम्युनिकेट कर रहे हैं, चाहे थ्रू ईमेल कर रहे हैं, चाहे थ्रू फोन कर रहे हैं, तो वो कौन से घर से करते हैं?
थर्ड हाउस से।
थर्ड हाउस से करते हैं, जाहिर सी बात है। अगर मुझे अपने इंटरव्यू के लिए कोई एप्लीकेशन भेजनी है, किसी भी चीज के लिए कोई एप्लीकेशन भेजनी है, जाहिर सी बात है मैं थर्ड हाउस से भेजूंगा।
हम्म।
बिल्कुल है,
अब यदि मेरा केपी चार्ट में, इसको हम केपी चार्ट पे भी लगा सकते हैं, लग्न चार्ट पर भी लगा सकते हैं, लेकिन केपी पर रहते हैं। यदि मेरा केपी चार्ट के अंदर थर्ड लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में है, तो ये तो कुछ कुछ ऐसा दिखा रहा है कि थर्ड लॉर्ड ट्वेल्थ यानी कि मैं जो कम्युनिकेशन कर रहा हूं या जो कम्युनिकेट कर रहा हूं उसका कहीं ना कहीं लॉस हो जाएगा, ये बोल रहा है।
हम्म।
लेकिन मेरी थ्योरी क्या कहती है कि जिस प्रकार आपने बर्गर खाया उस प्रकार ये व्यक्ति अपना लैपटॉप लेकर जाए, हॉस्पिटल में बैठे और वहां से अपनी मेल भेज दे,
बिल्कुल सही, बिल्कुल एग्जैक्टली।
इसकी मेल एक्सेप्ट हो जाएगी,
नेगेटिविटी में पॉजिटिविटी ढूंढना,
पॉजिटिविटी।
बिल्कुल एग्जैक्टली
तो बेसिकली एक बात को हमेशा आप लोग याद रखिएगा, जो मैं अपनी हर वीडियो में बोलता हूं, अभी फिर बोलता हूं, जो घर आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम दे रहा है आपको हल देने का भी काम वही हाउस करेगा और कोई हाउस नहीं करेगा।
वही कर,
आप भागते रहोगे कि मैं इसको एक्टिव कर लूं, मैं उसको एक्टिव कर लूं, कुछ नहीं होगा, वही हाउस आपको वो करेगा। ज्योतिष का एकमात्र सूत्र है, जो आपको बांधता है वही आपको खोलता है, दैट्स इट, ये समझ जाइए।
बिल्कुल सही है सर।
तो यहां पर हमने एक प्लैनेट की बात करी जो कि पुत्र कारक प्लैनेट है। अब हम एक और प्लैनेट पर आ रहे हैं जो कि आपकी kundli का द मोस्ट डेंजरस प्लैनेट है, एज पर जैमिनी ज्योतिष। ऐसे डरना नहीं है, अपने को पता है कि मोस्ट डेंजरस भी हुआ तो ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, छह आठ बारह होगा। अपने को तो उसका भी पता है कि छह आठ बारह को कैसे ठीक करना है।
उसको भी अलाइन कर ही लेंगे सर, आपके साथ रहे तो।
किसी भी बीमार व्यक्ति को, किसी भी बीमार व्यक्ति जो पीड़ित है उसको दवाई दिला दें, क्योंकि बीमार कहां से है? छठे घर से।
छठे घर से।
पीड़ित कहां से है? आठवें घर से। और जब कुछ दिलाया है तो कहां से दिलाएंगे? ट्वेल्थ हाउस से दिलाएंगे।
दान।
क्या होगा? छह आठ बारह क्लियर हो जाएगा। लेकिन एक चीज बिल्कुल नहीं चलेगी। क्या नहीं चलेगी? कि उसको दवाई दिलाने के बाद फेसबुक पर पिक्चर नहीं चलेगी, फीलिंग गुड,
नहीं चले। <laughs>
फीलिंग गुड नहीं लिखना है, पिक्चर नहीं पोस्ट करना है।
नहीं लिखना।
क्यों? क्योंकि पिक्चर पोस्ट करते ही वो जो आठवां घर जो आपसे सीक्रेसी मांग रहा था, उस सीक्रेसी को आपने खत्म कर दिया।
हम्म।
ये आप नहीं करेंगे। इसलिए आप चाहे दान खुद करें, चाहे दान किसी को करवाएं, उसको एक बात साक्षात बोलिएगा कि दान आपका तभी क्लियर होगा जब आप उसको सीक्रेट रखेंगे। सीधे ने दान दिया है तो उल्टे को पता ना चले दान चला गया। That is the perfect remedy of eighth and twelfth.
ठीक है।
तो आठ बारह की इससे बड़ी रेमेडी कोई नहीं है। इसलिए हमारे उसमें क्या लिखा है, सनातन परंपरा में क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं आज दान किया जाके फेसबुक पे पोस्ट करो, या ये बोलते हैं गुप्त दान करो। गुप्त दान, समझ गए?
गुप्त दान।
तो हमारी जो परंपरा है ना, वो ऑलरेडी एक अलाइंड परंपरा है, हर चीज, हर चीज अलाइंड है। तो हम बात कर रहे हैं छठी हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट के, सिक्स्थ हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट। तो सिक्स्थ हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट कौन है? इसको हम बोलते हैं ज्ञाति कारक, जी वाई ए टी आई कारक। इसको ढंग से सुनिएगा सब लोग, क्योंकि आगे मैं आपको ऐसा सूत्र बताऊंगा कि आप लोग देखकर एकदम से ये हो जाएगा कि अरे यार ये इतना इजीली कुछ पॉइंट हो सकता है क्या, और आपने कैसे फोकस करना है चीजों पर। क्योंकि क्या है कि हम किसी की भी लाइफ को जब देख रहे होते हैं किसी भी ज्योतिष के द्वारा, चाहे वो भृगु है, चाहे वो पराशरी है, कोई भी, तो वहां पर ये प्लैनेट आपकी सबसे ज्यादा हेल्प करता है। नॉर्मली इसको सबसे नेगेटिव मानते हैं, मैं कहता हूं इससे खूबसूरत ग्रह कोई नहीं है। इसको हम बोलते हैं ज्ञाति कारक। और इसकी खूबसूरती क्या है? इसकी खूबसूरती यह है कि ये तीन हाउसेस का एक साथ में कारक है, सिक्स्थ, एट्थ एंड ट्वेल्थ। कुछ नहीं छोड़ा इसने।
सारा कुछ समा गया इसमें, सिक्स्थ भी समा गया, एट्थ भी समा गया, ट्वेल्थ भी समा गया। इसको बोलते हैं ज्ञाति कारक, the most dangerous planet in your chart and how it is dangerous, we will come to that part also. लेकिन ये वो प्लैनेट है नॉर्मली जिसका जेमस्टोन आपने हमेशा अवॉइड करना है, भले ही वो आपका जेमस्टोन दो छह दस ग्यारह क्यों ना दे। और मैंने पर्टिकुलरली ये प्लैनेट क्यों बोला, अभी देखो आपको एक चीज दिखाता हूं। यहां पर कितने लोग देख चुके अभी के अभी अपनी kundli में कि मेरा ज्ञाति कारक ये प्लैनेट है, यानी कि मेरा लास्ट मतलब सेकंड लास्ट हाई जो डिग्री में जो प्लैनेट है वो ये है। काफी सारे लोग देख चुके होंगे, ठीक है।
जी।
अब जो मैं बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा। आप अपने जीवन में कोई और जेमस्टोन ट्राई करे ना करे, आप इस प्लेनेट का जेमस्टोन हंड्रेड परसेंट ट्राई करेंगे और पहनेंगे पहनेंगे।
Really?
इस प्लेनेट को आप धारण करेंगे ही करेंगे। क्यों? क्योंकि व्यक्ति अच्छाई को जल्दी धारण नहीं करता है, नहीं करता ना। अट्रैक्ट क्या करेगा? अट्रैक्ट तो कुछ और करेगा ना। अच्छी चीज इतना जल्दी अट्रैक्ट नहीं करेगी। अच्छी चीज के लिए एफर्ट करने पड़ेंगे, बुरी चीज के लिए एफर्ट नहीं करने। वो तो आपने आसपास घूम ही रही होती है, इसलिए हम उसको उठा ही लेते हैं, लाओ आ जाओ यार इधर आ। और ये प्लेनेट अपनी इंडिकेशन भी देता है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो चंद्रमा को ज्ञाति कारक लेकर बैठे होंगे। कितने सारे लोग हैं यहाँ पर जिनका चंद्रमा ज्ञाति कारक है। अब हमने टॉपिक क्या उठाया? टॉपिक तो हमने जेमस्टोन उठाया है, लेकिन खाली जेमस्टोन ही तो उस प्लेनेट को सिग्निफाई नहीं कर रहा ना। उस प्लेनेट की तो और भी चीजें हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी का चंद्रमा ज्ञाति कारक है, तो चंद्रमा ज्ञाति कारक सबसे पहले क्या करेगा? इमोशनली इंबैलेंस कर देगा आपको। दूसरी प्रिडिक्शन क्या होगी? आपको मिल्क प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे लगेंगे। किसी भी जिसका भी चंद्रमा ज्ञाति कारक हो, मैक्सिमम लोग कहेंगे हाँ भाई मैं चीज, बटर, ये सब चीजें बहुत खाता हूं, मेरे को बहुत पसंद है। क्यों? क्योंकि चंद्रमा ज्ञाति कारक है। और ये वो प्लेनेट ऐसा है जिसको एक्सेस में कभी भी आपने पावर नहीं देनी है। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी पावर लिए बैठा है, तीन तीन हाउसेस। वो बैलेंस मांगता है आपसे।
देखो, आप लोगों ने अब वही क्वेश्चन किया जिस क्वेश्चन को मैंने स्टार्टिंग में आपको क्लैरिफाई कर दिया था। आप लोग बोल रहे हो मेरा तो राहु है, मैंने क्या बोला था? राहु और केतु इस लिस्ट में नहीं है, नहीं है, तो राहु को छोड़ दीजिए, बकश दीजिए उसको, वो बेचारा पहले ही बहुत रगड़ा गया है। राहु और केतु बहुत बहुत पकड़ लिया उसको, ये इसके साथ में राहु है, इसके साथ में केतु है, बदनाम हो गए बेचारे। इनसे भी बड़े बड़े हैं, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि ये जो ज्ञाति कारक प्लैनेट है, इसको आपने धारण नहीं करना है। अगर आप इसको एक्टिव करोगे तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम होगी। और मैं बड़ी एक विचित्र बात आपको बताता हूं, ये जितने भी कारक मैंने अभी अभी आपको बताए हैं, इसमें सोच के देखिएगा मैं क्या बताना चाह रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल, किसी का अमात्य कारक सूर्य है, किसी का अमात्य कारक सूर्य है, और सूर्य उसकी kundli में ना टेंथ हाउस से जुड़ा, ना सिक्स्थ हाउस से जुड़ा, ना सेकंड हाउस से जुड़ा, फिर भी मैं ये कहता हूं कि सूर्य की दशा में इस व्यक्ति के प्रोफेशन में कोई बहुत बड़ा बदलाव आए। क्यों? क्योंकि वो कारक है किसका? प्रोफेशन का। जितने भी लोगों का ज्ञाति कारक जो प्लेनेट है, उस प्लेनेट की महादशा में या अंतरदशा में आपको प्रॉब्लम होगी ही होगी, भले ही वो प्लेनेट आपका छह आठ बारह से ना कनेक्ट। आप चेक कर सकते, अभी के अभी लगा के चेक कर सकते, ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ही करेगा। और उन उन प्रॉब्लम्स के अंदर कहीं ना कहीं इस प्लैनेट के कारक तत्वों की इन्वॉल्वमेंट होगी, पक्का involvement।
Excuse me sir.
And last planet जो है, अभी अभी मैं एक सेकंड कंप्लीट कर लूं, फिर मैं आप लोगों को क्वेश्चंस का भी वो दूंगा, आप आप लोग पूछ लीजिएगा। ये मैंने सेशन जो है वो एक अनलिमिटेड टाइम के लिए रखा है, इसका कोई वो नहीं किया मैंने कि मैं इतने टाइम के लिए इसको कराऊंगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि ये जो सात प्लेनेट है ना आपके, ये जितना भी, इनमें जो लास्ट प्लेनेट रह जाता है, ये प्लेनेट सबसे अद्भुत प्लेनेट है, सबसे अद्भुत। बहुत सारे लोगों को तो इस प्लेनेट की महिमा पता है ऑलरेडी, जो सबसे लास्ट प्लेनेट होता है इसको दारा कारक बोलते हैं, ठीक है। काफी लोग यहाँ पर जानते हैं दारा कारक की भूमिका क्या है, लेकिन जितने लोगों को नहीं पता उनको मैं एक दारा कारक की एक और वो बताता हूं, because Dara Karak is the significator of seventh house, the house of relationship. तो रिलेशनशिप का प्लेनेट कौन है? रिलेशनशिप का प्लेनेट दारा कारक है, जो आपकी kundli का लास्ट डिग्री में जो प्लेनेट है, that is दारा कारक।
जब हम जेमिनी पर काम कर रहे थे तो मेरे एक मित्र हैं, बहुत अच्छे जेमिनी के बहुत बड़े विद्वान हैं, राव साहब के साथ में बहुत क्लोजली काम किया है उन्होंने एसोसिएट होकर। तो जब हम इन कारक पर काम कर रहे थे और ये सब चीजों की एक फाइंडिंग्स चल रही थी, तो हमारे सामने एक पत्री आई, जैसे कोई भी पत्री लेकर आ जाता है कि भाई बड़ी प्रॉब्लम हो रही है मैरिज में, ये हो रही है, वो हो रही है, जो हस्बैंड हैं उनका कुछ पाथ गलत हो गया है, उनकी बुद्धि जो है ट्रैक पे नहीं है, वो कुछ गलत कर रहे हैं, कुछ इलीगल डूइंग्स उनकी स्टार्ट हो गई हैं, ये सब चीजें हो गई। तो उन्होंने सिंपली पॉइंट आउट किया कि यार एक काम करते हैं, इसको दारा कारक का ही रत्न बोलते हैं। दारा कारक कौन? बृहस्पति। बृहस्पति का रत्न कौन? पुखराज। इसका अर्थ क्या है? दो सात ग्यारह वाला रत्न ट्राई कर लिया, शादी नहीं हो रही है। फास्ट ट्राई कर लिए, शादी नहीं हो रही। रुद्राक्ष वाली रेमेडी काम करती है, वो करती है, डेफिनेटली करती है, आप लोगों ने उसको ट्राई भी किया होगा, मैंने दी हुई है। लेकिन फिर भी क्योंकि क्या है ना, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका आंसर आपके पास इमीडिएटली होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप में से जितने भी लोग प्रोफेशनल astrology करते हैं, वो कोई भी व्यक्ति इस बात को मना नहीं करेगा कि क्या कंसल्टेशन के टाइम पर एक बार एक बार ये प्रश्न आता है कि कौन सा रत्न पहने, आता है कि नहीं आता?
बिल्कुल आता है, बिल्कुल आता है, बिल्कुल आता
हंड्रेड परसेंट आता। आप उसको कितना भी अलाइनमेंट करके दे दीजिए, आप सैटर्न राहु के केस में उसको बोल दीजिए तू फॉरेन कंट्री चला जा, आप सैटर्न राहु के केस में उसको बोल दीजिए कि तू सोशल मीडिया का यूज कर ले, लेकिन सारी कंसल्टेशन देने के बाद भी उसका प्रश्न क्या होगा? कौन सा रत्न पहनूं?
है, बिल्कुल सही है।
तो रत्न क्यों पहने, उस रत्न के पहनने के पीछे उद्देश्य क्या है, उस उद्देश्य को ध्यान में रखकर ही रत्न को पहनाया जाता है। इस बात को हमेशा याद रखिएगा, ये बात को हमेशा अपने माइंड में रखिएगा। तो ये हो गया जो मैंने जैमिनी के आधार पर आपको एक छोटी सी चीज जो है वो बताई है कि जैमिनी के आधार पर ये सब चीजें किस प्रकार काम करती हैं। लेकिन मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि आपके पास हर विद्या में, हर फिलॉसफी के अंदर आपके पास एक कंटीजेंसी प्लान होना चाहिए। कॉन्टीजेंसी प्लान का मतलब समझते हैं आप क्या? कि जब आप किसी एक पर्टिकुलर चीज पर कार्य कर रहे हैं तो वो चीज ठीक से काम करे, सुचारू रूप से काम करे, और उसके फेलियर के समय में आपका क्या स्टेप होगा, आप क्या स्टेप लेंगे, वो प्लान आपके पास हमेशा रेडी रहना चाहिए। वो कंटीजेंसी प्लान जो है वो हमें अष्टक वर्गा देता है। सुखविंदर जी पूछ रहे हैं बिजनेस भी ठीक होगा if you wear last degree.
ज्योतिष में जब लॉजिक अपने आप को या अपने अंतर मन को एक बात कह दे कि हाँ भाई ये लॉजिक जो है ये मुझे समझ में आ रहा है, ये काम कर रहा है, तो उसके बाद फिर पूछने का कोई औचित्य नहीं रह जाता, फिर एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है। फिर एक्सपेरिमेंट करिए, क्या होगा, क्या होगा? आपका रत्न पहनने से आपका भाग्य बदल जाएगा या भाग्य नीचे हो जाएगा? सर्वप्रथम तो एक बात को माइंड में बिठा लीजिए कि रत्न करता क्या है। रत्न आपके अवचेतन मन की प्रोग्रामिंग उस कार्य के अकॉर्डिंग कर देता है जिस कार्य को आप करना चाह रहे हैं, दैट्स इट. और रत्न का कोई काम नहीं। मान लीजिए आप फोर्थ हाउस की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, आपने मातृकारक का रत्न पहन लिया, तो आप सोच रहे होंगे मातृकारक का इधर मैंने रत्न पहना और उधर मेरे फोर्थ हाउस ने मतलब मेरे को घर मिल गया। वो घर ऐसे रत्न पहनने से ही मिलेगा। रत्न आपकी अपनी प्लानिंग, आपके अपने एक्शन से ही मिलेगा, लेकिन वो आपके एक्शंस और आपकी प्लानिंग को उस घर के प्रति एक डायरेक्शन दे देगा। आपको डायरेक्शन मिल जाएगी, आप उस डायरेक्शन में काम करोगे, उस डायरेक्शन में काम करोगे तो एफर्ट्स राइट होंगे, और एफर्ट्स राइट होंगे तो रिजल्टेंट भी राइट होगा। ये ज्योतिष है। ये ज्योतिष नहीं है कि भाग्य बदल जाएगा। भाग्य नहीं बदला करता, कभी भी नहीं बदला करता। और जो आदमी बैठ के ये बात बोलता है ये भाग्य बदल देगा, ये ये हो जाता है, वो हो जाता है, सब भाई कुछ नहीं होता। वो खामोखा अपना भी टाइम वेस्ट कर रहा है, हमारा भी कर रहा है। भाग्य अलाइन होता है, बदलता नहीं।